Hello everyone, welcome in my class. स्वागत है आप सभी का। आज का हमारा टॉपिक है मादक द्रव्य व्यसन। भारतीय समाज की एक बहुत बड़ी समस्या लगभग हर क्षेत्रों में देखने को मिल रही है। अगर हम इसके विस्तार की बात करें तो नशीले पदार्थों का शिकार केवल युवक ही नहीं अपितु बारह वर्ष से चौदह वर्ष के बच्चे भी इसमें शामिल हैं। और एक अध्ययन से ये पता भी चला है कि केवल अशिक्षित ही नहीं बल्कि प्रतिभाशाली और अच्छे खासे पढ़े लिखे छात्र भी इस प्रकार के पदार्थों का सेवन कर रहे हैं। और एक अध्ययन से यह भी पता चला है कि लगभग 25 प्रतिशत बच्चे जो बड़े बड़े महाविद्यालयों में बड़े बड़े स्कूल कॉलेजों में अध्ययनरत हैं, इस प्रकार के लत में लगे हुए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में उभरा है। ठीक है, चलिए इसके बारे में और जानने का प्रयास करते हैं। मादक द्रव्य व्यसन का अर्थ। मादक द्रव्य व्यसन देशी अथवा रासायनिक पदार्थों से बने मादक द्रव्यों का आदतन सेवन है जो व्यक्ति के जीवन को प्रतिकूल रूप से प्रभावित करता है। मीन्स कि मादक द्रव्य व्यसन व्यक्ति की वह स्थिति है जिसमें वह किसी औषधि का इतना सेवन, अधिक सेवन करने लगता है कि वह सामान्य अवस्था में रहने के लिए भी उस पर डिपेंड हो जाता है, निर्भर हो जाता है और जब औषधि नहीं मिलती है तो वो बीमार सा महसूस करने लगता है। ठीक है, मादक द्रव्य व्यसनों का वर्गीकरण देखते हैं। इसमें हमारा फर्स्ट है उत्तेजक। तो इसके अंतर्गत कोकीन, ड्रॉक्सिडीन, मैथिडीन आदि आते हैं। और जो उत्तेजक पदार्थ होते हैं, जो उत्तेजक द्रव्य है, इसके खाने से नींद नहीं आती है और ऐसा लगता है कि शरीर में ऊर्जा शक्ति बढ़ गई है। मीन्स कि जो व्यक्ति इस प्रकार के पदार्थों का सेवन करता है उसे नींद कम आती है और उसकी ऊर्जा शक्ति बढ़ जाती है, ऐसा उसे महसूस होता है। दूसरा है सेकंड हमारा निस्तेजक। इसके अंतर्गत अफीम, गांजा, चरस आदि आते हैं। और निस्तेजक द्रव्य खाने से क्या होता है, उन, उनींदापन महसूस होता है, चित्त प्रसन्न होने लगता है तथा उदासी की भावनाएँ दूर हो जाती हैं। तो इस प्रकार के लाभ के लिए लोग इस प्रकार के पदार्थों का सेवन करते हैं। थर्ड है हमारा भ्रांतिक या भ्रांतिकारी। तो इसके अंतर्गत एलएसडी आते हैं, ठीक है, आदि इस प्रकार के पदार्थ आते हैं। इन्हें माइक द्रव्य व्यसन भी कहा जाता है। तो जो माइक द्रव्य व्यसन होता है, इसके सेवन से व्यक्ति दिन में जागते हुए सपने देखने लगता है तथा व्यक्ति का संबंध वास्तविकता से दूर हो जाता है। मीन्स कि जो चीज़ें सत्य नहीं है, यथार्थ नहीं है, उसको भी वो व्यक्ति सत्य मानने लगता है। आइए देखते हैं इसके क्या कारण है जिससे समाज में ये फैल रहा है। तो फर्स्ट है हमारा पारिवारिक परिस्थितियाँ।
पारिवारिक परिस्थितियाँ मीन्स कि कई परिवार ऐसे होते हैं जिसमें तलाक की वजह से या माता पिता के में किसी एक की मृत्यु होने की वजह से या परिवार टूटने की वजह से बच्चे एकांकी तथा असुरक्षित महसूस करते हैं और इसलिए वे सामान्यतः मादक द्रव्य व्यसन के शिकार हो जाते हैं। सेकेंड है हमारा किशोरावस्था। तो ये अवस्था ऐसी होती है कि नई नई चीज़ों को जानने की जिज्ञासा बनी होती है, तो इस जिज्ञासा की वजह से बच्चे कि चलो ट्राई करते हैं, तो इस वजह से बच्चे मादक द्रव्य व्यसन के शिकार हो जाते हैं। थर्ड है हमारा कुसंगति का प्रभाव। तो कुसंगति के कारण भी हम देखते हैं कि जो कुसंगति है तथा दूषित पर्यावरण मादक द्रव्यों के सेवन को प्रोत्साहित करते हैं। अगर व्यक्ति के चारों ओर इस प्रकार का पर्यावरण है तो व्यक्ति बहुत दिन तक इन चीज़ों से बच नहीं सकता है, तो इससे भी मादक द्रव्य व्यसनों के प्रयोग में प्रोत्साहन मिलता है। फोर्थ है हमारा मादक द्रव्यों के सौदागरों की भूमिका। तो जो ये सौदागर होते हैं ये क्या करते हैं, पहले जो बच्चे होते हैं, जो श्रमिक होते हैं, जो युवा होते हैं, उनको फ्री में ये चीज़ें देते हैं। जब उन चीज़ों की उन लोगों को लत पड़ जाती है तो फिर बाद में ये पैसे वसूलना शुरू कर देते हैं। तो इनकी बहुत ही बड़ी भूमिका है समाज में, जिससे इन चीज़ों को प्रोत्साहन मिलता है। मादक द्रव्य व्यसन के समाज पर प्रभाव क्या है, तो चलिए देखते हैं। हमारा फर्स्ट है मादक पदार्थों का व्यक्ति के स्वास्थ्य पर प्रभाव। तो सबसे बड़ा प्रभाव यही पड़ता है कि मादक पदार्थों के सेवन से विभिन्न प्रकार की शारीरिक बीमारियाँ पैदा हो जाती हैं। साथ ही व्यक्ति की कार्य क्षमता भी प्रभावित होती है, शरीर निष्क्रिय और कमज़ोर हो जाता है, रोगों से लड़ने की के प्रतिरो प्रतिरोधक क्षमता समाप्त हो जाती है। तो परिणाम स्वरूप क्या होता है कि तरह तरह की बीमारियाँ शरीर में लग जाती हैं। तो सबसे बड़ा प्रभाव स्वास्थ्य पर पड़ता है। सेकेंड है मादक पदार्थों का व्यक्ति के आर्थिक स्थिति पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। मादक द्रव्यों के सेवन से अनेक आर्थिक समस्याओं का जन्म हो जाता है, क्योंकि आय का अधिकांश भाग नशे की भेंट चढ़ जाता है, जिससे व्यक्ति की आर्थिक स्थिति प्रभावित हो जाती है। थर्ड है इससे अपराध नियम आदि की अवहेलना तथा भ्रष्टाचार में वृद्धि होती है। मादक द्रव्य व्यसनों के सेवन से व्यक्ति, परिवार, समाज में विघटन की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। साथ ही साथ अपराधों में भी वृद्धि होती है, नियमहीनता बढ़ जाती है, भ्रष्टाचार में वृद्धि होती है, साथ ही साथ पुलिस प्रशासन तथा व्यवस्था भी प्रभावित होती है। फोर्थ है हमारा शिक्षा पर प्रतिकूल प्रभाव। चूँकि अभी आपने देखा कि बच्चे भी इस, इसमें, इसके प्रभाव में हैं, तो इससे शिक्षा पर बहुत बड़ा प्रभाव होता है। चूँकि एक लत होती है, बच्चा पूरे दिन, युवा पूरे दिन नशे की स्थिति में है तो पढ़ाई ज़ाहिर सी बात है प्रभावित होगी। फिफ्थ है हमारा श्रमिकों की कार्य क्षमता पर प्रभाव। तो ये एक बहुत बड़ा प्रभाव है और लगभग पचास प्रतिशत से ज़्यादा मादक द्रव्यों का सेवन श्रमिक वर्ग के द्वारा ही किया जा रहा है। तो ऐसी स्थिति में कार्य क्षमता प्रभावित होती है, जिससे कि उत्पादन क्षमता पर प्रभाव पड़ता है। छठा है हमारा श्रमिकों तथा अंत में संपूर्ण समाज को हानि होती है। चूँकि उत्पादन क्षमता कम हो गई तो देश की आय, प्रति व्यक्ति आय भी प्रभावित हुई, तो इससे हमारे समाज पर बुरा प्रभाव पड़ता है। हमारा सातवां है, इससे अर्थव्यवस्था, कानून व्यवस्था, समाज तथा व्यक्ति सभी पर प्रभाव पड़ता है। मीन्स कि एक तरीके से देखा जाए कि चारों तरफ से समाज प्रभावित होता है, कानून व्यवस्था प्रभावित हो जाती है, देश की अर्थव्यवस्था प्रभावित हो जाती है, समाज तथा व्यक्ति सभी पर प्रभाव पड़ता है, व्यक्तित्व विघटन होता है, फिर पारिवारिक विघटन होता है, उसके बाद पूरा समाज विघटित होना शुरू हो जाता है, तो संपूर्ण समाज पर एक गलत प्रभाव पड़ता है। चलिए आगे देखते हैं। UGC NET से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है आप लोगों के लिए, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो फर्स्ट है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थ सेवन और तस्करी निषेध दिवस कब मनाया जाता है? सेकेंड है, भारतीय संसद में N D P S act कब पारित हुआ था? और थर्ड है, एन डी पी एस की फुल फॉर्म क्या है? ठीक है, तो आई थिंक आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.